कोरोना संकट के बीच देश को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 12 मई को 20 लाख करोड़ के आर्थिक पैकेज का ऐलान किया था। अर्थव्यवस्था को रफ्तार देने के लिए घोषित किए गए इस पैकेज की विस्तृत जानकारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने पाँच दिनों में तेरह से सत्रह मई तक दी। सरकार की ओर से नए पुराने ऐलान को मिलाकर कुल बीस लाख संतानवे हजार तिरपन करोड़ रुपए का ब्यौरा दिया गया। तेरह मई को पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने पाँच लाख चौरानवे हजार पाँच सौ करोड़ रुपए के आत्मनिर्भर पैकेज का ऐलान किया। इनमें से तीन लाख करोड़ सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्योग को जाएंगे। बिजली वितरण कंपनियों की मदद के लिए इमरजेंसी लिक्विडिटी नब्बे हजार करोड़ रुपए दी जाएगी। इसके अलावा दबाव में चल रही एमएसएमई को लोन के लिए बीस हजार करोड़ रुपए उपलब्ध कराए जाएंगे। एमएसएमई के लिए फंड ऑफ फंड तक पचास हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। Non banking financial company, micro finance कंपनियों के लिए तीस हजार करोड़ की विशेष लिक्विडिटी स्कीम लाई गई है। चौदह मई को दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वित्त मंत्री ने तीन लाख दस हजार करोड़ रुपए की दूसरी किश्त जारी की। इसमें प्रवासी मजदूरों को दो महीने तक मुफ्त में अनाज दिया जाएगा। इसके लिए तीन हजार पाँच सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया। मुद्रा शिशु लोन के लिए पंद्रह सौ करोड़ रुपए का ऐलान किया गया। रेहड़ी पटरी वालों के लिए पाँच हजार करोड़ रुपए की विशेष ऋण सुविधा दी गई। इसके अलावा हाउसिंग सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए छः से अठारह लाख रुपए की वार्षिक आमदनी वाले मिडिल क्लास के लिए दो हज़ार सत्रह में लाए गए हाउसिंग लोन सब्सिडी योजना को इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक बढ़ा दिया गया है। इसके लिए सत्तर हज़ार करोड़ रुपए का पैकेज दिया गया है। किसानों के लिए तीस हज़ार करोड़ अतिरिक्त emergency working capital fund NABARD को दिए जाएंगे। ये नाबार्ड को मिले नब्बे हज़ार करोड़ के पहले फंड के अतिरिक्त होगा और तत्काल जारी किया जाएगा। पंद्रह मई को तीसरी किस्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में वित्त मंत्री का फोकस पूरी तरह से किसानों पर रहा। इस दौरान वित्त मंत्री ने एक लाख पचास हजार करोड़ रुपए के पैकेज का ऐलान किया। इनमें हर्बल पौधों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए चार हजार करोड़ रुपए दिए जाएंगे। Animal husbandry infrastructure development fund में पंद्रह हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। समुद्री और अंतर्देशीय मत्स्य पालन के लिए नौ हजार करोड़ रुपए इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास में लगाया जाएगा। माइक्रो फूड एंटरप्राइजेस के लिए दस हजार करोड़ की स्कीम लाई गई है। शनिवार को चौथी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वित्त मंत्री ने औद्योगिक आधारभूत ढांचों का अपग्रेडेशन, कोयला, खनिज, रक्षा उत्पादन, एयर स्पेस मैनेजमेंट, एयरपोर्ट, एमआरओ, केंद्र शासित प्रदेशों में बिजली वितरण कंपनियों, अंतरिक्ष क्षेत्र और परमाणु ऊर्जा के क्षेत्र में सुधारों का ऐलान किया। इसके बाद रविवार को सरकार ने कहा कि मनरेगा के तहत आवंटित रकम में चालीस हजार करोड़ का इजाफा किया गया है। इससे प्रवासी मजदूरों को रोजगार मिलेगा। मनरेगा के तहत पहले बजट का अनुमान इकसठ हजार करोड़ था। इसके अलावा व्यवहारत अंतर फंडिंग के तहत इक्यासी सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया। चौथी और पांचवी किश्त में कुल अड़तालीस हजार एक सौ करोड़ रुपए का ऐलान किया गया। इससे पहले भी केंद्र सरकार भारतीय रिजर्व बैंक के कुल नौ लाख चौरानवे हजार चार सौ तीन करोड़ रुपए की राहत का ऐलान किया था। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के लिए एक लाख बानवे हजार आठ सौ करोड़ रुपए दिए थे, जबकि आठ लाख एक हजार छह सौ तीस करोड़ रुपए आरबीआई के जरिए तमाम तरह से उपलब्ध कराए गए थे। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.